पितृ विसर्जन हिंदू धर्म की एक महत्वपूर्ण धार्मिक प्रक्रिया है, जिसका उद्देश्य पितरों, पूर्वजों की आत्मा की शांति के लिए अनुष्ठान करना है। माना जाता है कि पितरों की आत्मा को शांति देने से घर में सुख, शांति, समृद्धि और शुभता बनी रहती है। यदि पितृ रुष्ट होते हैं तो व्यक्ति के जीवन में बाधाएं और कठिनाइयां आती हैं। इसलिए पितृ विसर्जन के अनुष्ठान और उपाय बहुत महत्वपूर्ण माने जाते हैं। पितृ विसर्जन क्या है? पितृ विसर्जन एक धार्मिक अनुष्ठान है जिसमें पितरों की आत्मा की शांति और मोक्ष के लिए तर्पण और श्राद्ध कर्म किए जाते हैं। यह प्रक्रिया खास तौर पर पितृपक्ष, जो भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष से शुरू होता है और अमावस्या तक चलता है, के दौरान की जाती है। इस दौरान लोग अपने पितरों का स्मरण करके उन्हें तर्पण, जल चढ़ाकर और श्राद्ध, भोजन दान करते हैं ताकि उनकी आत्मा को मुक्ति मिले। पितरों की शांति के उपाय, श्राद्ध और तर्पण का आयोजन। ShradhKarma में ब्राह्मणों को भोजन करवाना और उनके माध्यम से पितरों को भोजन का अर्पण करना महत्वपूर्ण होता है। PitruPaksha में हर दिन तर्पण करना, विशेष रूप से अमावस्या पर, पितरों की आत्मा को शांति प्रदान करता है। श्राद्ध के दिन पवित्र जल में तिल मिलाकर तर्पण करना चाहिए। यह जल और तिल पितरों को समर्पित किए जाते हैं, जिससे उनकी आत्मा को शांति मिलती है। अन्नदान और वस्त्रदान। श्राद्ध के दौरान अन्न, खाद्य पदार्थ, वस्त्र और अन्य आवश्यक चीजों का दान ब्राह्मणों को करना चाहिए। माना जाता है कि जो चीजें ब्राह्मणों को दी जाती हैं वे पितरों तक पहुंचती हैं और उन्हें संतुष्टि मिलती है। किसी जरूरतमंद व्यक्ति को भोजन कराना, वस्त्र देना और अनाज का दान भी पितरों की आत्मा को संतोष और शांति प्रदान करता है। कुश और तिल से तर्पण। कुश और तिल को विशेष पवित्र माना गया है। तर्पण करते समय तिल के साथ पानी चढ़ाने से पितरों की आत्मा को शांति मिलती है। इसे जलांजलि भी कहा जाता है, जो पितरों की संतुष्टि के लिए सबसे सरल और प्रभावी उपाय है। पिंडदान का महत्व। पिंडदान का आयोजन पवित्र स्थानों जैसे कि गया, हरिद्वार, प्रयागराज या अन्य धार्मिक स्थलों पर किया जाता है। पिंडदान के माध्यम से पितरों की आत्मा को मोक्ष प्राप्त होता है। विशेष रूप से गया में पिंडदान करना सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। गाय, कौवा और कुत्ते को भोजन कराना। श्राद्ध के दिन गाय, कौवा और कुत्ते को भोजन खिलाना शुभ माना जाता है। यह प्रक्रिया पितरों तक अन्न पहुंचाने का प्रतीक मानी जाती है। कहा जाता है कि ये तीन प्राणी पितरों का प्रतिनिधित्व करते हैं। धूप, दीप और अगरबत्ती से पूजा।
PitruPaksha के दौरान रोज सुबह और शाम पितरों के लिए दिया जलाना और धूप दीप से पूजा करना शुभ माना जाता है। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा आती है और पितृ दोष समाप्त होता है। भागवत कथा या धार्मिक ग्रंथों का पाठ। पितरों की आत्मा की शांति के लिए भागवत कथा, रामायण या अन्य धार्मिक ग्रंथों का पाठ करना चाहिए। इस प्रक्रिया से पितरों को आध्यात्मिक संतुष्टि मिलती है और उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है। पितृदोष के संकेत। कई बार घर में या जीवन में पितृदोष होने के संकेत दिखाई देते हैं, जैसे कि घर में लगातार बीमारियां बनी रहना, आर्थिक तंगी का सामना करना, विवाह में बाधाएं आना, संतानहीनता या संतान के जीवन में कठिनाइयां, परिवार में कलह और अशांति। यदि ऐसे संकेत मिलते हैं तो पितृ विसर्जन के उपाय करना अत्यंत आवश्यक हो जाता है। पितृदोष दूर करने के लिए उपाय। पितरों के नाम पर व्रत करना और उन्हें भोजन अर्पित करना। PitruPaksha में प्रत्येक दिन तर्पण करना। गया, हरिद्वार जैसे पवित्र स्थानों पर पिंडदान करना। जिन पितरों का श्राद्ध नहीं हुआ उनके लिए विशेष पूजा और दान करना। पितरों की कृपा प्राप्त करने का महत्व। पितरों की आत्मा की शांति से घर में सुख, शांति और समृद्धि का वास होता है। जो व्यक्ति पितरों को संतुष्ट करता है उसे जीवन में खुशहाली, समृद्धि और सफलता प्राप्त होती है। उनका आशीर्वाद पूरे परिवार को उन्नति की ओर ले जाता है। निष्कर्ष, पितृ विसर्जन हिंदू धर्म में पितरों की आत्मा की शांति के लिए किए जाने वाले महत्वपूर्ण अनुष्ठानों में से एक है। पितरों की आत्मा को शांत और संतुष्ट करना हमारे वर्तमान और भविष्य की उन्नति के लिए आवश्यक है।